हे आवरिवन कैसे आप सब हमारे चैनल जेके अससब अड़ा में आपका स्वागत है सो आज हम इस वीडियो के अंदर करेंगे ठर्ड जून के करंड फेर मतला आज के करंड फेर के कोशन्स आज हम डिसकस करेंगे तो वीडियो को स्किम मत करना आज मैं टॉप टेन कोशन्स लेके आयों तुड़े करंड फेर के यह मेरा इंस्टेग्राम चैनल है यहाँ पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं अगर कोई भी क्यूरी होती है तो यह मेरा वाट्सअप नमबर है यहाँ पे आप मैसेज बेश सकते हैं क्वेशन नमबर फर्स्ट है मेरा वो विकम्स चीफ एग्जिबुटिव ऑफिसर आफ एफ एस एस एई एफ एस एई के निव सी एओ चुने गया है अध्यक्ष वो उनका नाम क्या है वो अध्यक आप्शन नमबर सी अरुन सिंगाल अरुन सिंगाल is the new CEO of FSSAI FSSAI क्या है यह हम आगे डिसक्स करेंगे सेकिंड क्वेशन देख लेते हैं वो अपोइंटेड एज चीफ एग्जिबुटिव ऑफिसर आफ केरट इंडिया नोबडीज केरट केरट एक मीडिय के एजंसी है और इसके यह new CEO चुने गया है वो है अनीता कोड़वानी Option number A is the right answer अनीता कोड़वानी Question number 3 पर बढ़ते हैं Who become new MD of IIFCL अब IIFCL भी हम आगे डिसक्स करते हैं तो पहले देख लेते हैं इसका answer क्या होगा तो इसका answer है Option number D PR जैशंकर PR जैशंकर is the new MD of IIFCL अब यहाँ पर देख लेते हैं FSSCI के हैं इसकी पहले full form देख लेते हैं Food Security and Standard Authority of India ठीक है यह full form भी के वार exam में पूछी जा सकती है तो यहाँ पर फुल form भी देख लेना इसको note on कर लेना अब यहाँ पर यह FSSCI established कब हुआ था 5th of August 2011 को यह established हुआ था Under which act कौन से act में इसको लाया गया था Food Safety and Standard Act 2006 और यह यह Food Safety and Standard यह act है यह operationalized हुआ था 2006 में इसको operationalized किया गया था अब यहाँ पर यह question और arise हो सकता है FSSAI के यह member है वो कितने member होते हैं तो इसके 23 members होते हैं including chairperson इसका ठीक है और अब chairperson की बात करते हैं तो chairperson यह FSSAI के chairperson है वो है Rita Teotia ओके और यह CEO है वो है अरुन सिंगाल और यह तो आपको पता है यह आपको बता दी है मने अनीता कोटबन यहाँ पे new CEO बनी है ठीक है कारट इंडिया की और यह है आपके जैश अंकर यह है managing director IIFCL के तो IIFCL की full firm क्या है इंडिया infrastructure finance company limited और यह तीन साल के लिए appoint हुए है ठीक है और यह किस ने appointment करा है इसकी प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोधी has approved the appointment of PR जैश अंकर नाराए as managing director यह था यह पहले तीन question इसी में से discuss कर लिए हमने अब आगे बढ़ते हैं question number 4 question number 4 which state has launches a rosegar setu scheme for skilled worker अपने skilled worker के लिए कौन सी state ने यह app launch की है जिससे app का नाम है rosegar setu तो यहाँ पे option number हो जाएगा इसका ए मध्या प्रदेश ने मध्या प्रदेश ने launch करिया rosegar setu am for skilled workers question number 5 which country has terminated its relationship with WHO over its handling of the coronavirus pandemic recently यहाँ पे एक country ने WHO से अपने सारे रिष्टे तोनने के लिए उन्हें decision लिया हुआ तो उस country का नाम बताना हमें वो जाग option number B United States के इसने अपने सभी relation WHO से break करने है तो इसका option है United States question number 6 most important तलंगना formation day most most important question तलंगना formation day है यह होता है 2nd June को तो यह भी आपके exam में note on कर लेना क्योंकि यह most important है क्योंकि important days भी paper में पूछे आते हैं अब आपका मुझे comment box में यह बताना कि तलंगना पहले कौन से state के अंदर थी अब यह newly formed state है ना तो पहले मुझे यह बताना comment box में कि पहले यह कौन से state के अंदर थी question number 7 देख लेते हैं which sports personality was ranked at the top in the annual forbes ranking of highest paid athlete इन में से कौन सा यह annual forbes की ranking आया भी उस में से सबसे दा top करने वाला highest paid athlete कौन सा है तो वो option number C हो जाएगा रोजर फेडर ओके तो question number 8 देख लेते हैं who launched a new application name sodar to help people maintain distancing sodar app यह यह launch किया है Google ने question number 9 देख लेते हैं who has been nominated for Rajiv Gandhi Kheer Ratan about 2020 2020 में Rajiv Gandhi Kheer Ratan nominated किया गया इन person तो उसका नाम क्या है रोही शर्मा option number C is the right answer question number 10 who launched my life my yoga contest A lockdown यह my life my yoga है यह हमारे ही prime minister में किया हुआ इंदर मोदी जी ने question number 11 देख लेते हैं which state is to launch K phone इसका answer हो हो जाएगा option number B Kherla now what is K phone K phone है Kherla Fiber Optical Network ओके यह हो किया यह launch किया Kherla ने ताकि जितने भी यह poor people है free internet facility provide करवाई जाएगी उनको तो आज की वीडियो में हम इतना ही रखेंगे यह थे top 10 question today current fair के ऐसा ही और current fair चाहिए तो आप हमारे चैनल को subscribe कीजिए well icon को tick कर ले अगर कोई new है तो वो subscribe कर ले चैनल so thank you and have a nice day